हे गाईज केसे हैं आप सब आसा करते हैं आप लोग अच्छी हों है गाईज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसे 5 प्रिमियम इलेक्टर की स्कूटर के बारे में जो 1,00,000 के अंदर या फिर 1,00,000 के आसपास में मिलने वाली है तो गाईज अगर आप भी एक एलेक्टर की स्कूटर परचेश करने की प्लान बना रहे हैं और आपकी बजट केवल 1,00,000 के आसपास ही है तो हो सकता है ये वीडियो आपके लिए हेलफूल हो सकता है तो गाईज वीडियो में अंतक जरूर बने रहेगा और गाईज चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो गाईज सबसे पहले बात करते हैं Ola Company की तरफ से आने वाली Ola S1X Plus के बारे में गाईज ये एलेक्टर की स्कूटर आपको 89,999 रुपिय की एक सोरूम प्राइस पे मिल जाती है जिसमें आपको 3 किलो वाट आवर्स का बैटरी पैक देखने को मिल जाएगा जिससे इसकी रेंज हो जाती है 151 किलोमीटर की मोटर की बात करें गाईज तो इसमें VRDC हब मोटर का इस्तेमाल क्या गया है जो की 6000 वाट का है जिसे इसकी टॉप इस्वीड हो जाती है 90 किलोमीटर परावर की अब अगर बात करें इसके सस्पेंसन और बेल के गाईज तो इसके फरंट में आपकोดी ली स्कोपी सस्पेंसन देखने को मिल जाएगा रेयर में गाईज Spring Shock Observer दिया गया है टायर साइज की बात करें गाज तो फ्रंट रेर दोनों में आपको 90 by 90 12 इंचेज का टिवलेस टायर देखने को मिल जाएगा, स्टील विल के साथ, ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें गाज तो इसके दोनों ही पहियों में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाएगा, यहीं प कि आपको इसमें देखने को मिल जाइगा अगला है Bounce Infinity gesch क्षटा है आपको 100 stations देखने क्षट को मिल जाएगा जासे इसकी प्राइब tartव चिलियां कि बात करें करें चोई-टी Top 25Tी प्र Kita बात करें इसके suspension और wheel के गाईज तो इसके front में dual telescopi suspension दिया गया है, rare में guys spring shock absorber दिया गया है, tire size की बात करें गाईज तो इसके front में आपको 90 by 90 12 inches का और rare में आपको 120 by 72 inches का tubeless tire देखने की मिल जाएगा, लगाई wheel के साथ, braking system की बात करें गाईज तो इसके front में आपको disc brake देखने की मिल जाएगा, rare में guys drum brake ही दिया गया है, बात करें इसके feature की guys तो इसमें भी आपको digital meter console देखने की मिल जाएगा, जिसमें आपको speedometer, odometer, trip meter, riding mode, reverse mode, battery power indicator, anti theft, alarm, इस सारे feature आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, थर्ड नमबर पर आती है Bigos C12 IEX electric scooter जिसकी price आपको 1,00,000 के आसपास देखने को मिल जाता है, guys इस electric scooter में आपको 3.2 kWh का battery pack देखने को मिल जाता है, जिससे इसकी range हो जाती है, 80 से लेके 90 km की, इसके motor की बात करें guys तो इसमें भी आपको hub motor देखने को मिल जाएगा, जो की 500 Watt का जिससे इसकी top speed हो जाती है, 50 km की, बात करें इसके suspension और भिल की guys तो front में dual telescopi suspension दिया गया है, rear में guys spring shock absorber दिया गया है, जो की adjustable है, tire size की बात करें guys तो front rear दोनों में आपको 10 inches का tipless tire देखने को मिल जाएगा, यहीं पर बात करें guys तो इसके दोनों ही पईयों में आपको drum brake द riding mode, reverse mode, battery power indicator, anti theft alarm, mobile application, SRA feature आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, अगला है e-pluto 7G जिसका आपको एक showroom price देखने को मिल जाएगा, 89,999 रुपिया, guys इस electric scooter में आपको 2.5 kWh का battery pack देखने को मिल जाएगा, जिससे इसकी range हो जाती 120 km की, इसके motor की बात करेंगा, इसको इसमें भ जाती है, 60 km per hour की, बात करेंगा, इसके suspension और विल के गाईज, तो front में dual telescopy suspension दिया गया है, rare में dual spring shock absorber दिया गया है, tire size की बात करेंगा, इसके front में disc brake दिया गया है, यहीं पर बात करेंगा, इसके feature के गाईज, तो इसमें भी आपको digital meter console देखने को मिल जाएगा, जिसमें आ जोडो मीटर, राइडिंग मोड, reverse mode, battery power indicator, anti theft, alarm, mobile application, SRA feature आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, फिफ्त नमबर पे आती है, बेंग लिंग और एलेक्टर की scooter, जिसकी एक सोरूम प्राइस से 1,9660 रुपया, गाईज, इस एलेक्टर की scooter में आपको 2.8 किलो वाट आवर्स का battery pack देखने को मिल जाएगा, जिससे इसकी range हो जाती है, 120 किलो मीटर की, इसके motor की बात करेगा, इस तो इसमें 2.5 किलो वाट आवर्स का VLDC हम मोटर दिया गया है, जिससे इसकी top speed हो जाती है, 60 किलो मीटर पर आवर की, इसके suspension और wheel की बात करेगा, इसके front में dual telescopic suspension दिया गया rear में guys, dual spring shock observer दिया गया है, tire size की बात करेगा, इसके front rear दोनों में आपको 12 inches का tivilless tire देखने को मिल जाएगा, लवी के साथ, braking system की बात करेगा, इसके front में आपको disc brake देखने को मिल जाएगा, rear में guys, drum brake है दिया गया है, अब अगर बात करेगा, इसके feature की guys, तो इसमें भी road meter, trip meter, riding mode, reverse mode, battery power indicator, anti-theft error, इस सारे feature आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, तो guys इन पाचोई electric scooter में आपको सबसे best count सा लगा, और इन पाचोई electric scooter में से किस electric scooter को आप purchase करना चाहें, comment करके comment box में जरूर बताएगा, बाकि guys इस वीडियो में सिर्फ इतना ये वीडियो गर अ प्रेश कर दीजयेगा ताकि आने वाले वीडियो की notification आपको मिल आप